आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय, तो आज का जो क्वेश्चन है वो है the following three kind of leaves were expose to light. इन तीन काइंड ऑफ लीफ को, जो तीन प्रकार की जो लीफ है उनको एक्सपोज किया गया लाइट से। जो पहली है वेरीगेटेड लीफ, दूसरी है green leaf partially covered with black paper. Green leaf जिसको पार्शियली कवर किया गया है ब्लैक पेपर से, पूरी तरीके से कंप्लीटली कवर नहीं है वो लीफ। और तीसरा है ग्रीन लीफ। बताना है कि प्रेजेंस ऑफ स्टार्च कहाँ पर होगा। ऑप्शन है कुछ, only in green leaves, second है both green and variegated leaves, third है all the leaves in which green parts expose to light, and fourth है ओनली वेरीगेटेड लीफ। तो हमको ऑप्शन बताना है कौन सा सही है इसमें, ठीक है। अब हम बात करते हैं, पूछा ही ये वेरीगेटेड का मतलब क्या होता है, पहले डिस्कस कर लेते हैं कुछ चीजें। वेरीगेटेड, वेरीगेटेड का मतलब होता है डिफरेंट पैटर्न का होना, डिफरेंट पैटर्न्स, उसको मैं क्या बोलूंगी, डिफरेंट पैटर्न का होना या डिफरेंट कलर्स का होना एक ही लीफ में, उसको मैं बोलूंगी वेरीगेटेड। वेरीगेटेड मैं क्यों बोल रही हूँ उस चीज को, क्योंकि डिफरेंट कलर और डिफरेंट पैटर्न शो हो रहा है हमारे पास। जैसे कि एक लीफ है, ठीक है, उसमें क्या क्या वेरिएशन है, उसी लीफ में व्हाइट कलर के पैचेस भी आपको दिख रहे हैं, उसी लीफ में आपको येलो कलर के पैचेस भी दिख रहे हैं, और उसी लीफ में आपको ग्रीन कलर के पैचेस भी दिख रहे हैं। तो ये हो गया वेरीगेटेड लीफ का होना, ठीक है। अब हम कुछ बात कर लेते हैं, पूछा गया कि स्टार्च इनमें से कौन सी लीफ में प्रेजेंट होगा। आपको पता है जो प्लांट्स हैं वो अपना खाना खुद बनाते हैं by the process of photosynthesis, ठीक है। फोटोसिंथेसिस होती है जिसमें प्लांट्स को क्या क्या चाहिए, वाटर चाहिए, CO2 चाहिए, सनलाइट चाहिए, ठीक है। और रिलीज क्या करते हैं, ग्लूकोज का फॉर्मेशन करते हैं, और हमारे पास ऑक्सीजन इवॉल्व होती है, ठीक है। सब क्लोरोफिल में हो रहा है ये, मतलब क्लोरोफिल मॉलिक्यूल क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि ग्लूकोज हमारी इवॉल्व हो चुकी है, तो ये पूछा ही जा रहा है कि स्टार्च किसमें होगा। स्टार्च का क्या फंडा है यहाँ पर, फंडा ये है स्टार्च का कि जो ग्लूकोज अब बन गया है, जो प्लांट ने जो ग्लूकोज बनाया है वो क्यों बना रहा है, इसलिए बना रहा है क्योंकि वो जो ग्लूकोज है प्लांट की को एनर्जी देगा, ठीक है, प्लांट के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए जरूरत है ग्लूकोज की, ठीक है। अब, अब कुछ जो ग्लूकोज होगा ना, जो प्लांट प्रोड्यूस कर रहा है ग्लूकोज, प्लांट को चाहिए वो खाना, वो एनर्जी और डेवलपमेंट के लिए, तो कुछ ग्लूकोज को वो क्या करेगा, स्टार्च में कन्वर्ट कर देगा। क्यों, स्टोरेज के लिए। अब हम कोई चीज खाना का मतलब है प्लांट को स्टोरेज की भी जरूरत है। स्टोरेज की जरूरत क्यों है प्लांट को, अब क्योंकि जिस टाइम पर अगर रात हो गई, at the time of night, रात के समय में फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस तो होगी नहीं, तो उसके प्लांट के पास खाना नहीं होगा बनाने के लिए। तो उस केस में जो उसने स्टोर किया था food in the form of starch, तो वो उस फूड को यूज करेगा रात के टाइम में, ठीक है। और बात करते हैं स्टार्च की। स्टार्च क्या होता है, स्टार्च क्या होता है, is a chain, it is a long chain of ग्लूकोज मॉलिक्यूल ग्लूकोज मॉलिक्यूल की लॉन्ग चेन है ये। स्टार्च स्टार्च की मैं मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, ठीक है? अब स्टार्च भी दो तरीके का होगा। हमारे पास क्या है? अमाइलोस है या क्या है? अमाइलोपैक्टिन है, ठीक है? अमाइलोपैक्टिन ये लीनियर चेन होती है ग्लूकोज की लीनियर यानी सीधी चेन और यहाँ पे क्या होता है? अमाइलोपैक्टिन में यहाँ पे ब्रांचिंग शुरू हो जाती है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया कि स्टार्च की ज़रूरत यहाँ पे क्यों पूछा जा रहा है स्टार्च इसी वजह से। अब देखते हैं कि जो हमारा ऑप्शन है कौन सा सही है। तो स्टार्च कहाँ पे होगा? स्टार्च से समझ में आया ना स्टार्च का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्या है कि जो प्लांट्स अपना खाना बना रहे हैं ग्लूकोज प्रोड्यूस कर रहे हैं ग्लूकोज को स्टोर कर रहे हैं स्टार्च के फॉर्म में, ठीक है? तो स्टार्च कहाँ पे होगा? Only in green leaves green leaf में ही हाँ ठीक है ग्रीन लीफ खाना बनाती है तो यहाँ हो सकता है। और ऑप्शन हम आगे बढ़ते हैं। Both green and variegated leaves green में भी और वेरीगेटेड मतलब जिसमें पैटर्न्स शो हो रहे हैं वो भी। तीसरा पूछा गया all the leaves in which green part are exposed वो सारी लीफ जिसमें ग्रीन पार्ट को एक्सपोज किया गया लाइट से, ये एकदम रेलेवेंट स्टेटमेंट लगता है, एकदम करेक्ट स्टेटमेंट लगता है क्यों? क्योंकि जो हमारे पास लीव्स हैं, जिन ग्रीन लीफ का पार्ट जो लीफ का पार्ट सनलाइट से एक्सपोज होगा, वो जो लीफ होगी वो खाना बनाएगी फोटोसिंथेसिस करेगी, जो पार्ट एक्सपोज होगा लाइट से। तो अगर खाना अपना बनाएगी ग्लूकोज फॉर्मेशन होगी तो ग्लूकोज वो स्टार्च की फॉर्म में भी वो स्टोर करेगी। तो उसका मतलब हाँ स्टार्च वहीं पर ही हमको दिखेगा जहाँ पर लीव्स होंगी, जो लीफ का पार्ट एक्सपोज होगा लाइट से। तो ये एकदम करेक्ट हमारी स्टेटमेंट है। ओनली इन वेरीगेटेड लीफ भी एकदम रॉन्ग ऑप्शन है, कहीं से रेलेवेंट ऑप्शन नहीं है, ठीक है ये। तो जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है हमारा थर्ड वाला।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।